नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, Creative Math Marathi या आपल्या लाडक्या You Tube channel मध्ये पुन्हा एकदा तुमच्या सगळ्यांचं सहर्ष स्वागत आहे. अ, मराठी आणि इंग्रजीचा पेपर नक्कीच तुम्हाला खूप चांगला गेला असेल आणि आता हिंदीचा पेपरसुद्धा खूप चांगला जाणार आहे, कारण हिंदीची एक इम्पॉर्टंट प्रश्नपत्रिका आपण बघणार आहोत. बोर्ड परीक्षेच्या अनुषंगाने एक महत्त्वाची प्रश्नपत्रिका जी आहे त्या इम्पॉर्टंट प्रश्नपत्रिकेवरती आज आपण चर्चा करणार आहोत. कशा प्रकारचे प्रश्न बोर्डाच्या परीक्षेला हिंदीमध्ये विचारले जातात आणि कशा प्रकारचा पेपर येऊ शकतो या सगळ्या मुद्द्यांवरती आज आपण डिटेल्समध्ये चर्चा करूयात. पण पुढे जाण्याच्या अगोदर एक रिक्वेस्ट करतो मी मित्रांनो, जर तुम्ही नवीन असाल आपल्या You Tube channel वर आणि अजूनपर्यंत आपला चॅनल तुम्ही सबस्क्राईब नसेल केला तर प्लीज आत्ताच आपला चॅनल सबस्क्राईब करा आणि त्या बाजूला असलेलं बेलचं बटन दाबा, जेणेकरून मी अपलोड केलेल्या प्रत्येक नवीन व्हिडिओची नोटिफिकेशन सगळ्यात अगोदर तुमच्यापर्यंत पोहोचेल. ओके, आता जास्त वेळ न घालवता आपण थेट आपल्या मुद्द्याकडे येऊयात. आपण महत्त्वाची जी प्रश्नपत्रिका आहे, जी इम्पॉर्टंट वाटते मला, त्या प्रश्नपत्रिकेवर चर्चा करूयात. मित्रांनो बघा, इथं जर आपण बघितलं, अ, एकूण ऐंशी मार्काचा कुल अंक एटी अस्सी रहते हैं हमें हमारे पास यहाँ. तो यहाँ गद्य विभाग जो है, अ, विभाग गद्य जो है वो, अ, बीस अंक के लिए रहता है. म्हणजे विभाग एक जो आहे, अ, त्याच्यामध्ये तुम्हाला वीस मार्क असतात. ज्याच्यामध्ये बघा तुम्ही जर प्रश्न क्रमांक पहिला जर बघितला, प्रश्न क्रमांक अगर हमने पहला देखा तो उसमें अ, आ और ई ऐसे तीन सवाल रहते हैं, तीन परिच्छेद रहते हैं, तीन पॅरेग्राफ असतील आपल्याला. तर याच्यामध्ये पहिला जो पॅरेग्राफ आहे तो आठ मार्काला, दुसरा आठ मार्काला आणि तिसरा पॅरेग्राफ जो आहे तो चार मार्काला. अशा प्रकारे वीस गुण, वीस अंक यहाँ जो है वह हमारे पास रहते हैं. पहले जो दो पैराग्राफ रह गए ना, तो वो दोनों के दोनों पैराग्राफ अपना जो, अ, पाठ्य पुस्तक है उसमें से रह गए. ओके, अ, म्हणजे आपल्या पुस्तकातलेच हे दोन पॅरेग्राफ असतील आणि तिसरा जो पॅरेग्राफ आहे तो पाठ्यपुस्तकाच्या बाहेरचा असणार आहे, अपठित, अ, गद्यांश रहेगा वो. ओके, तो अभी ये जो आठ अंक जो है, तो ये आठ अंक के ऊपर बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें पहले तीन अंक, अ, तीन सवाल जो है, टोटली हमें यहाँ चार सवाल पूछे जाते हैं, उसमें से तीन जो पहले वाले सवाल जो है वो बहुत ही ईजी रहते हैं. देखो अगर आपने देखा तो यहाँ आपको दिखता होगा, देखो पहला जो सवाल है, पहली जो कृति है जिसमें आपको नाम लिखना है या फिर लिखिए, इस तरीके से छोटे-छोटे सवाल रहते हैं. ओके, और एक जो है वो जो हमारे, अ, पर्सनल रिस्पॉन्स के ऊपर आधारित रहता है, वो चार नंबर का सवाल है. तो इसमें ये चार नंबर का सवाल है, वहाँ थोड़ी सी दिक्कत होती है, लेकिन पहले वाले जो तीन सवाल है उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी. ओके, इस, इस तरह से दो हमारे पैराग्राफ हो गए. तो देखो एक पैराग्राफ हम देखते हैं किस तरह से इस पैराग्राफ को हम सॉल्व कर सकते हैं, किस तरह से इस गद्यांश को हम, अ, गद्यांश के ऊपर के आधारित जो सवाल है उसको हम किस तरह से, अ, हल कर सकते हैं, यह अभी हम देखेंगे. देखो सबसे पहले, अ, इस गद्यांश को ठीक से हम, अ, पढ़ते हैं. नागर जी क्या कहते हैं, देखिए, लिखने से पहले मैंने तो पढ़ना शुरू किया, आरंभ में कवियों को ही अधिक पढ़ता था. तो ये जो नागर जी जो है उनका, अ, इंटरव्यू यहाँ चल रहा था शायद. तो ये जो है उन्होंने कहा है कि मैंने शुरुआत में कवियों को पढ़ा, स्नेह जी अयोध्या सिंह उपाध्याय की कविताएं ज़्यादा पढ़ी.
ओके, छापे का अक्षर मेरा पहला मित्र था। तो छापे का अक्षर जो है ना वो इस लेखक का पहला मित्र था। घर में दो पत्रिकाएं आती थी, आ, मांगते थे मेरे पितामह, एक सरस्वती और दूसरी गृहलक्ष्मी, ऐसी दो पत्रिकाएं आती थी। उस समय हमारे सामने प्रेमचंद बहुत ही बड़े साहित्यिक है, उनका साहित्य था, खूब मोटे लेखक आहेत प्रेमचंद। कौशिक का था। आरंभ में बंकिम के उपन्यास पढ़े, शरद चंद्र को बाद में पढ़ा। प्रभात कुमार मुखोपाध्याय की कहानी संग्रह देशी और विलायती, ये कहानी संग्रह देखिए, एक कहानी संग्रह का यहाँ एक दिया है हमें, देशी और विलायती, 1930 के आसपास पढ़ा। उपन्यासों में बंकिम के उपन्यास 1930 में ही पढ़ डाले। आनंद मठ, देवी चौधरानी और एक राजस्थानी थीम पर लिखा हुआ उपन्यास उसी समय पढ़ा था। अभी तिवारी जी पूछते हैं कि क्या यही लेखक आपके आदर्श है? तो उसके ऊपर नागर जी ने कहा है कि नहीं, कोई आदर्श नहीं, केवल आनंद था पढ़ने का। म्हणजे त्यांना काय वाटतं की वाचणं हा एक आनंद होता, माझं कोणी आदर्श वगैरे नव्हतं, एवढ्या कवींना लेखकांना मी वाचलं पण ते माझे आदर्श वगैरे नाही, तर मला आनंद मिळत होता वाचनामधून। सबसे पहले कविता फूटी साइमन कमीशन के बहिष्कार के साथ 1928 और 1929 में लाठीचार्ज हुआ था। इस अनुभव से ही पहली कविता फूटी जिसका नाम था कब लो कहो लाठी खाए, इसे ही लेखन का आरंभ मानिए। तो इस तरह का ये परिच्छेद था। तो इसे अभी हम एक जो गद्यांश था इसे पढ़ा, अब इसके ऊपर आधारित जो कुछ सवाल है उसे हम ढूंढने का प्रयास करेंगे। देखिए नाम लिखिए, सबसे पहले नाम लिखने को कहा था, बहुत ही अच्छा सवाल है, नाम लिखिए। जो था पत्रिकाएं और उपन्यास। देखिए पत्रिकाएं अगर देखिए तो दो पत्रिकाएं मांग, मांगते थे, देखो मंगाते थे, एक सरस्वती और गृहलक्ष्मी। तो आपका यहाँ तो आंसर आएगा एक तो सरस्वती, ओके, और दूसरा जो है गृहलक्ष्मी। ओके, ये तो बात हो गई भाई, एक मार्क्स तो मिल गया हमारा। अभी उपन्यास जो थे, यहाँ देखो, यहाँ उपन्यास जो है बंकिम के उपन्यास 1930 में पढ़े, जिसमें आनंद मठ और देवी चौधरानी चौधरानी ये दोनों उपन्यास का यहाँ जिक्र किया है, जिसमें आनंद मठ, आनंद मठ यहाँ हम लिख सकते हैं, और दूसरी जो है वो देवी चौधरानी। ओके, तो इस तरीके से ये हमारे पास दिया है कुछ सवाल, बहुत ही आसान है दोस्तों, यहाँ तो हमें दो में से दो मार्क्स अंक मिल सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा सवाल था। तो इस तरीके से देखिए आगे देखिए लिखिए लेखक का पहला मित्र। देखो यहाँ दिया है कि छापे का अक्षर मेरा पहला मित्र था, तो यहाँ आएगा छापे का अक्षर, छापे का अक्षर, ओके, अक्षर, ये पहला मित्र था। और दूसरी चीज जो है, दूसरा जो सवाल हमारे पास यहाँ था वो क्या था कि लेखक की पहली कविता। देखिए कब लव कहो काठी खा, लाठी खाए, ओके, कब लव कहो काठी लाठी, देखो यहाँ आएगा कब लव कहो लाठी खाए, लाठी खाए, ओके, खाए कब लव कहो लाठी खाए। सर्वांना दिसतंय का मी जे काय सांगतोय? या सगळ्या गोष्टी सर्वांना दिसतात? ओके, दिसतंय सर्वांना. तर अशा प्रकारे मित्रांनो हे पहिले जे दोन प्रश्न तुम्हाला दिसतात इथे तुम्हाला आउट ऑफ मार्क मिळतील, इथं तुमचे मार्क अजिबात जाणार नाही. खूप महत्त्वाचे मुद्दे आहेत मित्रांनो हे. याच्यानंतर पुढे बघा, पुढचा तिसरा जो प्रश्न आहे तो तुमचा शब्दसंग्रह जो आहे त्याच्यावर आधारित जास्तीत जास्त होतो. अ, इथं काय प्रश्न विचारला की प्रति प्रत्यययुक्त शब्द लिहा. असे शब्द लिहा की जिथं तुमचा प्रत्यय आलेला आहे. प्रत्यययुक्त म्हणजे प्रत्यय, ओके, अ, एकच मिनिट, प्रत्यययुक्त म्हणजे प्रत्यय आला पाहिजे नंतर. आता प्रत्यययुक्त शब्द इथं तुम्ही कुठकुठले आणाल बघा या ठिकाणी. अ, देखो, लिखने से पहले मैंने तो पढ़ना शुरू किया, कवियों को ज़्यादा पढ़ा, पत्रिकाएं मांगते, देखो पत्रिका पत्रिकाएं ये जो है देशी और विलायती, देखो देश देशी, विलायत विलायती, तो देशी और विलायती ये दो शब्द हमें प्रत्ययुक्त देखते हैं, देश देशी, ओके, विलायत विलायती, ये जो दो शब्द जो है वो प्रत्ययुक्त है। प्रत्यय मतलब बाद में आने वाला जो लगता है प्रत्यय। ऐसे दो शब्द जिनका वचन परिवर्तन नहीं होता, उनका वचन परिवर्तन नहीं होगा होता। देखो अक्षर, अक्षर ऐसा नहीं होता, मित्र और अक्षर ये दोनों जो मुझे दिख रहे हैं इनका, अ, इनका कोई वचन नहीं बदल सकता, अ, जिनके वचन में परिवर्तन नहीं हो सकता, जो मित्र और अक्षर। तो दोस्तों देखो ये भी ती-, दो मार्क्स आपके हाथ में, तो छह मार्क्स जो है आठ में से वो तो आपके हाथ में रहते हैं कि जहां आपके मार्क कट नहीं हो सकते, जहां आपको आउट ऑफ मार्क मिल सकते हैं इस तरह के कुछ पैसेज में। तो चौथा जो सवाल रहता है, पढ़ोगे तो आगे बढ़ोगे, इस विषय पर 25 से 30 शब्दों में हमें लिखना है। देखो दोस्तों, पढ़ोगे तो आगे बढ़ोगे, अगर हमने देखा तो न, पढ़ना बहुत जरूरी है, जिंदगी में पढ़ना बहुत जरूरी है। जब भी हम जा-, जितने ज़्यादा हम पढ़ेंगे उतना ही हम आगे बढ़ेंगे, उतना हमारा विकास होगा, अपने बुद्धि का विकास होगा, हमारा जो व्यक्तिमत्व विकास होगा और आगे जाकर हम अच्छी नौकरी कर पाएंगे। जितना अच्छा पढ़ेंगे उतने जाकर आगे जाकर अच्छी, अच्छी नौकरी क-, कर पाएंगे, अच्छे इंसान बनेंगे। हमारा, अ, स-, इस तरह से हमें हमारी आगे जाकर प्रगति होगी। ओके, अ, तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं। ओके, मतलब, अ, ये जो, अ, पार्ट है, चौथा का सवाल है, उसको आपके शब्दों में आपको लिखना है, 20 या 30 शब्दों में, 3-4, अ, <clears throat> लाइंस में हम इसका आंसर लिख सकते हैं। ओके, तो इसी तरह से हमें क्या करना है कि ये जो सवाल है इसे हमें हल करना है। देखो बहुत सवाल इजी था, आपके ध्यान में आया होगा कि यहाँ क्या करना है आपको कि ये जो आपको परिच्छेद दिया है जिसमें 4 सवाल रहते हैं, 1 2 3 और 4 रहते हैं। 4 में से, अ, लास्ट जो है वो हमारा, अ, स-, जो पर्सनल रिस्पांस के ऊपर था, लेकिन पहले जो 6 है ना उसमें से 6 मिल सकते हैं और पर्सनल रिस्पांस में से अगर एक भी मिला तो हमारे 7 मार्क्स हो सकते हैं। तो 7 और 7, अ, 14 मार्क्स जो है, 14 मार्क्स हमें मिनिमम यहाँ मिल सकते हैं और लाने चाहिए। ओके, ये इसी तरह से दूसरा भी ये परिच्छेद है, इसे मैं अभी पढ़कर नहीं दिखाता, आप ट्राई कीजिए। उसके बाद ये अपठित गद्यांश जो है ना, तो इसके ऊपर भी हमें, अ, सवाल पूछे जाते हैं और ये भी आसान रहता है। इसको बड़ी, अ, अ, मतलब।
हमें सरलता से पढ़ना है, ध्यान लगाकर इसे हमें पढ़ना है। मतलब क्या है कि कभी-कभी क्या होता है कि हम ठीक से मन लगाकर नहीं पढ़ते, ओके, तो इसे हम मन लगाकर पढ़ेंगे। देखो, जापानी और चीनी वैज्ञानिकों में भूकंप वैज्ञानिकों ने भूकंप आने से आने के कुछ दिन पूर्व जीव जंतुओं की गतिविधियों के आधार पर चेतावनी देने का प्रयत्न किया है। वास्तव में 4 फरवरी 1975 को चीन के हाइचेंग क्षेत्र में आए भूकंप का पूर्वानुमान चीनी वैज्ञानिकों ने भूकंप आने से कुछ दिन पूर्व से मेंढकों, देखो आ, मतलब चीन में जो भूकंप आया था तो ये जो भूकंप आने से पहले उसका एक अनुमान लगाया गया था चीन में, तो वो किसके आधार पर लगाया गया था? तो देखो यहाँ है, मेंढकों व सांपों के अपने बिलों से एकाएक बाहर निकल आने। उसके बाद दूसरा है मुर्गियों की बेचैनी और अपने दरबों से दूर भागने तथा कुत्तों के भौंकने और लगातार इधर उधर भागने के आधार पर काफ़ी सफलतापूर्वक किया गया था। तो दो आधार थे उनके पास, एक तो मेंढकों और सांपों, सांप जो है अपने बिल से बाहर निकल आए थे, तो आ, आ, आ रहे थे, निकल कर आ रहे थे, ओके। तो ये एक था भूकंप आने का एक थोड़ा सा अनुमान लगाया था। और दूसरी चीज़ है मुर्गियों की जो बेचैनी थी और कुत्ते का भौंकना था या लगातार यहाँ वहाँ जाना, तो इस आधार पर उन्होंने ये सब चीज़ों को बताया था। काफी उसकी उसके बाद देखो, परंतु वैज्ञानिक सन 1976 के विध्वंसक भूकंप की पूर्व सूचना नहीं देखे, परंतु यह वैज्ञानिक जो है वो 1976 के भूकंप की पूर्व सूचना नहीं दे सके। महाराष्ट्र ने भूकंप के पूर्व भी वहाँ भूकंप के पूर्व भी वहाँ देखो महाराष्ट्र के भूकंप के पूर्व भी वहाँ निवासियों ने ऐसा ही दावा किया था। जब महाराष्ट्र में भूकंप हुआ था, महाराष्ट्रामध्ये ज्यावेळेस भूकंप झाला होता तेव्हा सुद्धा अशा प्रकारचे अनुमान करण्यात आले होते। देखिए कि पालतू पशु विचित्र व्यवहार कर रहे थे, जीव जंतुओं के विचित्र व्यवहार के अतिरिक्त भूकंप पूर्व मिलने वाले कुछ मुख्य संकेत, देखिए के अतिरिक्त भूकंप पूर्व मिलने वाले कुछ मुख्य संकेत जिन पर वैज्ञानिक बिरादरी एकमत है, एकमत है। तो देखो ये जो भूकंप आने से पहले की कुछ चीजें, मतलब भूकंप के बारे में ये परिच्छेद था। तो देखो यहाँ क्या दिया है कि चीनी वैज्ञानिकों द्वारा भूकंप आने के पूर्वानुमान लगाने के आधार, देखो भूकंप आने के पूर्वानुमान लगाने के आधार, देखो यहाँ आंसर मेरे पास है। एक तो आधार था कि मेंढकों और सांपों का एकाएक बाहर निकल जाना, ये जो है इसको पहले मैं रफ करता हूँ ठीक से, मतलब दिखेगा आपको। दो अनुमान थे, तो पहला वाला अनुमान यहाँ से लिख सकते हो, देखो यहाँ से मेंढकों और सांपों के एकाएक बाहर से निकलने आने का, और कॉमा के बाद का दूसरा अनुभव अनुमान है यहाँ से मुर्गियों की बेचैनी और अपने दर, दरबों से दूर भागने तथा कुत्तों के भौंकने और लगातार इधर उधर भागने के आधार पर इधर उधर भागना। तो ये दो अनुमान थे, एक यहाँ और यहाँ, यहाँ आप लिख सकते हो, ओके। तो बहुत ही आसान सवाल था। और दूसरा है भूकंप से होने वाली हानि से बचने के उपाय। तो देखो भूकंप कभी भी आ सकता है, लेकिन भूकंप आने से पहले हम कुछ अनुमान लगा सकते हैं कि बाबा भूकंप आ सकता है। एक तो जैसे इस परिच्छेद में बताया है उस तरह सा, उस तरह से, लेकिन भूकंप से, भूकंप के हानि से बचने के लिए भी हमें कुछ उपाय करने पड़ेंगे। अगर भूकंप आता है तो हमें सबसे पहले एक मैदान में जाकर रहना चाहिए, ज़्यादा बड़े बड़े जो इमारतें हैं उसके नीचे या फिर यहाँ वहाँ नहीं, तो खुले आसमान के नीचे हमें रहना चाहिए, खुली ज़मीन है, ताकि हमारे ऊपर कोई चीज़ें गिर ना पाए। ओके, तो इस तरीके से हम अपने शब्दों में इसका उत्तर जो है उसे लिख सकते हैं, इसका आंसर लिख सकते हैं। ये तो हो गया एक पार्ट, तो जिसमें हमें दो चीज़ें हैं, एक तो परिच्छेद जो हमने देखा यहाँ, तो दो परिच्छेद रहते हैं और तीसरा जो है अपठित। उसके बाद विभाग दो जो है वो पद्य का रहता है, जिसमें बारह अंक है। तो छः छः अंक के हमें दो कविताएं दी जाती है हमारे पाठ्यपुस्तक में से, तो उन उसमें से किसी भी उसमें से दोनों को भी आपको सॉल्व करना है। तो हर एक कविता में तीन तीन सवाल दिए जा सकते जाते हैं। देखिए इस तरह से, देखो सबसे पहले मैं इस कविताओं को पढ़ता हूँ। मैं लरच कर बोला, मुद्राएं आप मेरे मुख पर देख लीजिए। वे खड़े होकर कुछ सोचने लगे, फिर शयन कक्ष में घुस गए। देखिए यहाँ क्या हुआ था कि कुछ आ, मतलब जो कुछ लोग थे उन लोगों ने इस घर पे छापा मारता था, छापे मार थे, कुछ चोर थे, तो वो आए थे और वो आने के बाद लेखक ने वर्णन किया है उस सभी चीज़ का, उस सभी वो जो प्रसंग था उसका वर्णन किया है, त्या प्रसंगाचं वर्णन केलेलं आहे कवीने या ठिकाणी। तर ते वर्णन काय बघा, मैं लरच कर बोला, मुद्राएं आप मेरे मुख पर देख लीजिए। वे खड़े होकर कुछ सोचने लगे, फिर शयन कक्ष में घुस गए, फिर शयन कक्षामध्ये ते गेले और फटे हुए तकिए की रुई नोचने लगे। उन्होंने टूटी अलमारी को खोला, टूटी अलमारी को भी उन्होंने खोला, <coughs> वाह वाह, उन्होंने टूटी अलमारी को खोला, रसोई की खाली पीपियों को टटोला, बच्चों की गुल्लक तक नहीं छोड़ी, पीपिया नहीं छोड़ी, गुल्लक तक नहीं छोड़ी, पर सब में मिला एक ही तत्व खाली। कनस्तरों को, मटकों को ढूंढा, सब में मिला शून्य ब्रह्मांड। मतलब पीपियों में कुछ नहीं था, गुल्लक में कुछ नहीं था, कनस्तरों में कुछ नहीं था, मटकों में भी कुछ नहीं था। ओके, तो अपूर्ण कीजिए। ये वस्तुएं खाली थी। कौन सी वस्तुएं खाली थी? एक तो पीपिया खाली थी, गुल्लक खाली था, कनस्तरे खाली थे और मटके खाली थे। तो ये हो गया हमारा आंसर। तो यहाँ ही हमें दो मार्क्स मिल गए। तो ये मार्क्स जो है ये हाथ में गए हैं दोस्तों, तो इसे हमें ठीक से याद रखना पड़ेगा, ठीक से पढ़ना पड़ेगा कविता को। ऑलरेडी कविताएं हमने पढ़ी है और अच्छी तरह से पढ़ी है, फिर से दो तीन बार ये जो कविता है सभी उनको पढ़कर जरूर जाइएगा। ओके, दूसरी चीज पद्यांश में ढूंढ कर लिखिए। देखो ऐसे शब्द जिनका निम्न शब्द हो, टीन का पिक पीपा मतलब मतलब म्हणजे याच्यासारखा, म्हणजे याच्यासारखा एखादा शब्द। ओके, म्हणजे याला आधारला याच्यासारखा शब्द म्हणजे पिपिया, टीन का डब्बा म्हणजे पिपिया। आणि त्याच्यानंतर दुसरी गोष्ट कमरा, कमरासाठी काय बाबा शयनकक्ष म्हणजे एक खोली, कमरा म्हणजे पिपिया, आणि इथं टीन का पिपा म्हणजे पिपिया आणि कमरा म्हणजे शयनकक्ष. झालं, इथं तुमचे दोन मार्क मिळाले. इथं जरा गडबड होते. आणि अजून एक आहे बाबा, इथं एकच मार्क तुम्हाला मिळणार, अर्धा अर्धा. आणि इथं बघा वचन परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए. उन्होंने टूटी अलमारी को खोला, वचन बदलना है तो अलमारी जो है ना वहां हम क्या लिखेंगे, उन्होंने टूटी अलमारियों को खोला.
वचन बदलना है, वचन परिवर्तन करना है, अलमारी का अलमारियां करेंगे। उन्होंने टूटी अलमारियों को खोला, इस तरह से ये वाक्य बन जाएगा और एक मार्क मिल जाएगा। इस तरह से ये दो मार्क हो जाएंगे। और तीसरा जो सवाल है अंतिम चार पं-, पंक्तियों का सरल अर्थ, तो ये सरल अर्थ लिखने आना चाहिए। जो आखिरी चार पंक्तियां हमारे पास थी, देखो जो कुछ छापेमार आए उन छापेमारों ने क्या क्या किया। देखो रस्सियों की खाली पीपियों को उन्होंने टटोला, देखा, बच्चों की गुल्लक तक देख डाली। तो वो जो छापेमार थे जो लेखक के घर में आए थे छापा मारने, तो उन्होंने देखा, उन्होंने रसोइयों में जाके देखा तो पीपियाँ खाली थी। उन्होंने बच्चों को, बच्चों के गुल्लक को भी देखा, लेकिन गुल्लक भी खाली था। इन सभी में एक ही तत्व था, कंस्तरे और मटके, वो सभी चीज़ें उनको खाली मिली। तो इस तरीके से हम इस सवाल का जो आंसर है जो लिख सकते हैं। ओके, सरल अर्थ जो है वो सरल लिखना है, मतलब घर में तलाशी लेने आए छापेमार जो थे, वो जो छापेमार थे वो रसोइयों की खाली पीपियाँ और बच्चों की गुल्लक की तलाशी लेने आए, लेने लगे। मतलब घर की खाली पीपियाँ भी देखी, बच्चों के छोटे छोटे बच्चों के गुल्लक भी देखे उन्होंने, परंतु ये सारी वस्तुएं भी, वस्तुएं भी उन्हें खाली लगी, उनमें कुछ भी नहीं था। उसी तरह से कनस्तरों वो मटकों में भी वह ढूंढने लगे, लेकिन वहाँ भी उनको कुछ नहीं मिला। तो इतना गरीब हमारा लेखक था, ऐसे हमें कवि था, कवि कवि ऐसे दिख रहा है। तो ये दूसरा पद्यांश भी है जिन्हों जिनमें तीन सवाल है छः अंक के लिए, तो यहाँ भी आपको मिल सकते हैं, तो इसे आप पढ़िए। और पूरक पठन जो है आठ अंक के लिए है, चार अंक जो है वो गद्यांश के लिए है और चार अंक जो है वो पद्यांश के लिए है। देखो, देखेंगे अभी हम इसको पढ़कर भी देखेंगे। चार अंक, दो दो अंक के दो सवाल रहते हैं यहाँ। तो देखो, एक तो है जिस गली में आजकल रहता हूँ वहाँ एक आसमान भी है लेकिन दिखाई नहीं देता। उस गली में पेड़ भी नहीं है, नहीं पेड़ लगाने की गुंजाइश ही है। ओके, मकान ही मकान है, इतने मकान की लगता है मकान पर मकान लदे हैं। लंद फंद मकानों की एक बहुत बड़ी भीड़ जो एक सैकड़ी गली में फंस गई और बाहर निकालने का कोई रास्ता नहीं है। क्या बात है। जिस मकान में रहता हूँ उसे बाहर झांकने से बाहर नहीं, सिर्फ दूसरों का मकान और एक गंदी व तलंग तंग दिखाई देती है। वाह, चिड़िया दिखती है लेकिन पेड़ों पर बैठी या आसमान में उड़ती हुई नहीं, बिजली या टेलीफोन के तारों पर बैठी मगर बातचीत करती या घरों के अंदर यहाँ वहाँ घोंसले बनाती नहीं दिखती। तो देखो यहाँ क्या उन्होंने बताया कि चिड़िया दिखती है हमें, लेकिन वो आसमान में उड़ती हुई नहीं दिखती। वह चिड़िया जो है आसमान में उड़ती नहीं दिखती या फिर एक दूसरे से बातें करती नहीं दिखती। वो बिजलियाँ और टेलीफोन के तारों पर दिखती है मगर बातचीत करती नहीं दिखती। तो गद्यांश में उल्लेखित चिड़ियों की विशेषताएं हमें पूछी है। तो यहाँ दिख सकता है कि जो चिड़िया दिखती है वह पेड़ों पर बैठी आसमान में उड़ती नहीं, पेड़ों पे बैठी है मगर आसमान में उड़ती नहीं। बिजली या टेलीफोन के तारों पे बैठ, सॉरी, पेड़ों पे बैठी नहीं है और आसमान में उड़ती हुई भी नहीं दिख रही है। और दूसरी विशेषता है बिजली या टेलीफोन के तारों पे बैठी है मगर बातचीत नहीं करती।
और घरों में यहाँ वहाँ घोंसले नहीं करती। तो ये दो विशेषता है, आप अपने भाषा में यहाँ लिख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा सवाल था। तो देखो इन सभी चीज़ों को देखो कि बाबा बहुत इंपॉर्टेंट है और एक यहाँ से दो में से दो अंक आपको मिल सकते हैं। ओके, वे पेड़ों पर देखो, वे पेड़ों पर बैठी है या आसमान में उड़ती हुई नहीं दिखती। ओके, बातचीत करती है और घरों में बातचीत करती है या घरों में यहाँ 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 वहाँ घोंसले करते नहीं दिख रही। ओके, तो ये चीज़ों को हम यहाँ लिख सकते हैं। तो देखो इसका आंसर लिखते समय क्या कैसा लिख सकते हैं, देखो तो ये सब यहाँ से एक तो कहाँ से लिख सकते हैं, हाँ देखो वे पेड़ों पर, लेकिन क्या वे पेड़ों पर बैठी या आसमान में उड़ती हुई नहीं, बिजली या टेलीफोन के तारों पर बैठी है। ओके, वो पेड़ों पर बैठी नहीं है और आसमान में उड़ती हुई नहीं है, बिजली या टेलीफोन के तारों पर बैठी है। ओके, और यहाँ वे बातचीत करती या घरों के अंदर यहाँ वहाँ घोंसले बनाती नहीं दिखती। तो ये दो आंसर हमारे आ सकते हैं। दूसरी चीज़ है पक्षियों की घटती संख्या, इस विषय पर 20 से 30 शब्दों में अपने विचार रखिए। तो देखिए आज जिस तरह से आधुनिकीकरण हो रहा है, जिस तरह से दुनिया आगे बढ़ रही है, जैसे दुनिया और इंसान आगे बढ़ रहा है, उसी गति से पक्षियों की संख्या भी यहाँ घटती हुई हमें नज़र आ रही है। जब मैं छोटा बच्चा था, बड़ी शरारत करता था, ऐसा मत रखो। जब मैं छोटा था तो उस समय हमारे घर के आंगन में बहुत सारी चिड़िया हमें दिख दिखती थी, बातें करती हुई दिखती थी, गाना गुनगुनाते हुए दिखती थी, लेकिन आज वो चिड़िया हमें नहीं दिख रही है। तो या प्रकारे तुम्ही उत्तर लिहू शकता मित्रांनो, खूप चांगल्या प्रकारे तुम्ही लिहू शकताय। तुम्ही खूप हुशार आहात हिंदीमध्ये, माझ्यापेक्षा तरी असं दिसतंय मला या ठिकाणी तुमच्या कमेंट्सवरून। तर ही दुसरी एक कविता आहे। तर अशा प्रकारे दुसरी एक अपठित पठित पद्यांश आहे। तर या ठिकाणी ते पठित पद्यांश तुम्ही बघून घ्या मित्रांनो। आता मी काय जास्त याच्यावरती तुम्हाला तुमचा वेळ घेत नाहीये। आता आणखी एक मुद्दा या ठिकाणी बघा, सूचनानुसार कृती लिहा या सगळ्या गोष्टी, आणि त्याच्यानंतर व्याकरण आहे मित्रांनो। व्याकरण आणि भाषा अध्ययन इथं तुम्हाला चौदा पैकी चौदा मार्क मिळाले पाहिजेत, फोर्टीन आउट ऑफ फोर्टी मार्क मिळतील। व्याकरणावरती आपण स्पेशली एक व्हिडिओ बनवणार आहे, त्याच्यामुळे काय काळजी करायची नाही। व्याकरणावरती एकदम जबरदस्त व्हिडिओ बनणार आहे आणि त्याचबरोबर उपयोजित लेखनावरती सुद्धा, व्याकरण आणि उपयोजित लेखन यांच्यावरती आपल्या जुन्या ऑलरेडी मागच्या वर्षीच्या व्हिडिओ आहेत, त्या दोन्ही व्हिडिओच्या लिंक या व्हिडिओच्या खाली मी डिस्क्रिप्शनमध्ये तुमच्यासोबत शेअर करतो, त्या दोन्ही लिंक बघा, ज्याच्यामध्ये व्याकरण आणि या सगळ्या गोष्टी आहेत। तर अशा प्रकारे एकंदरीत तुम्हाला हिंदीचा पेपर येऊ शकतो, चांगला लिहा मित्रांनो। हिंदीमध्ये जास्तीत जास्त मार्क तुम्हाला कसे मिळतील यावर आपण विचार केला पाहिजे। तुम्हाला नक्कीच Hindi विषयात खूप चांगले मार्क मिळतील, चांगला अभ्यास करा आणि चांगले मार्क मिळवा मित्रांनो। तुम्हाला हिंदीच्या पेपरसाठी ऑल the best. आणि सगळ्यात महत्त्वाची गोष्ट, तुम्हाला Hindi आ, Hindi विषयाच्या जुन्या काही आपल्या व्हिडिओज आहेत, खूप इम्पॉर्टंट आहेत आणि इम्पॉर्टंट नोट्स तुमच्यासाठी काढलेल्या आहेत Hindi विषयाच्या। तर त्या Hindi विषयाच्या इम्पॉर्टंट नोट्स आणि इम्पॉर्टंट व्हिडिओ तुम्ही आपल्या वेबसाईटवरती जाऊन कशा बघाल आणि कमीत कमी वेळामध्ये जास्तीत जास्त अभ्यास कसा करू शकता ते आपण बघूयात। आता आपल्या एका व्हिडिओमध्ये तुम्हाला मी दाखवतो की तुम्ही बाबा कशा प्रकारे या सगळ्या गोष्टी ज्या आहेत त्या तुम्ही बघू शकता। तर आपण जाऊयात थोडासा, एकच शून्य मिनटं थांबा फक्त। अ, तर आपण आपल्या वेबसाईटवरती जाऊन बघूयात की कशा प्रकारे तुम्ही या सगळ्या ज्या गोष्टी आहेत त्या बघू शकता.
यस, नमस्कार मित्रांनो, तर तुम्हाला इंग्रजी ग्रामरची ही टेस्ट द्यायची असेल तर सुरुवातीला आपल्याला गुगलवरती जायचं आहे.
बघूयात, अ, एक मिनटं जरा चेक करतो मी. हां, येस, अ, नाही नाही इथं नाही येत आय थिंक, हां सॉरी सॉरी ही दुसरी व्हिडिओ इथं नाही येत, पण ठीक आहे, काय हरकत नाही.
वरती बघा बऱ्याच ऑनलाईन टेस्ट येतील. एक आहे इंग्लिश ग्रामर.
मी तुम्हाला डायरेक्ट, अ, प्रत्यक्षातच दाखवतो कशा प्रकारे मित्रांनो आपण बघू शकतो. सगळ्यात पहिली गोष्ट तुम्ही गुगलवरती, गुगलवरती जायचं आहे आणि गुगलवरती जाऊन तुम्हाला काय टाप-, टाईप करायचं आहे, Creative Math Marathi. Okay, Creative Math Marathi इथं दिसते, चला Creative Math Marathi असं टाईप करायचं आहे. ते टाईप केल्यावर आपल्या वेबसाईटवरती जायचं आहे, अशा इथं दिसेल तिथं क्लिक करायचं पहिली वेबसाईट आणि इथं आय एम पी नोट्सवर क्लिक करायचं आहे. आय एम पी नोट्सवर क्लिक केलं की हे बंद करा आणि आय एम पी नोट्सवर क्लिक केल्यानंतर खाली आलात की तुम्हाला इथं मराठी, Hindi वगैरे बऱ्याच विषयाच्या नोट्स दिसतात. तर हिंदीवर जर तुम्ही क्लिक केलं, इथं Hindi, हिंदीवर क्लिक केलं की तुम्ही बघा हिंदीच्या तुम्हाला व्हिडिओ नोट्स पण आहेत, व्हिडिओ पण आहेत. नोटवर क्लिक केलं की तुम्हाला नोट्स डाउनलोड करता येईल, व्हिडिओवर क्लिक केलं की तुम्हाला व्हिडिओ बघता येईल. ओके, तर मित्रांनो आत्ताच तुम्ही जा लगेच आपल्या वेबसाईटवरती, Creative Math Marathi टाईप करा गुगलला, वेबसाईटवरती जा आणि वेबसाईटवरून वर जाऊन या सगळ्या गोष्टी ज्या त्या बघा आणि अभ्यास करा मित्रांनो. बाय सर्वांना, धन्यवाद.